R one O one video number three. तो पहली दो वीडियोस में हमने आपको बहुत बेसिक्स चीज़ें बताई, तो आज की वीडियो में हम alifailan डेटा लेके वही चीज़ें हम रिपीट करने जा रहे हैं, हम देखने जा रहे हैं कि कैसे आर आपकी प्रोडक्टिविटी को इजीली इंक्रीज कर देता है। तो आप देखिए, तो ये वीडियो, ये जो स्लाइड्स हैं मैंने जस्ट आर से जनरेट की, तो मैं आपको ये कोर्स की आउटलाइन दिखा देता हूँ। तो आज की हमारी जो कोर्स, जो आज के लेक्चर की आउटलाइन है वो क्या है, वीडियो नंबर थ्री में हम क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे, वही जैसे हमने पहले alifailan डेटा पे अरेंज, सिलेक्ट, म्यूटेट, फिल्टर, समराइज, तो ये वही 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 वाले पांच वर्ब्स हम देखने की कोशिश करेंगे। अच्छा, इसके साथ साथ हम जो आज एक नई चीज देखने जा रहे हैं वो ये है कि आप CSV file, comma separated values जो फाइल होती है उससे डेटा कैसे रीड कर लेते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूं, एक मैसी डेटा होता है, आप कैसे उसको इजीली रीड कर लेते हैं। तो उसके लिए जो पैकेज चाहिए होता है, जो वंस इंस्टॉल करना होता है, वो लाइब्रेरी, वो रीड आर है। अगर एक्सेल की शीट रीड करनी है तो रीड एक्सेल पैकेज है। एसपीएसएस स्टेटा की फाइल्स हैं तो हेमन का पैकेज होता है। आपके पास एसपीएसएस हो नहीं हो, स्टेटा हो नहीं हो, तो ये फाइल्स आपकी आर में रीड हो जाती हैं। एंड फाइनल चीज जो इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि आप डेटा को कैसे उनके वेरिएबल्स के नाम्स को इजीली, नाम जो है वो इजीली क्लीन कर लेते हैं। तो within within just single click आप कैसे ये क्लिक इजीली जो है वो वेरिएबल्स के नाम जो है नाइस वे से फॉर्मेट कर लेंगे। कोशिश करें वेरिएबल्स के नाम स्मॉल अल्फाबेट्स और स्पेस की बजाय अंडरस्कोर या डैश के साथ हों। तो ये तो हमारी आज के वीडियो नंबर थ्री की लेक्चर आउटलाइन है। जो डेटा हम रीड करने जा रहे हैं वो ये वाला डेटा है। अब देखिए ये सारा डेटा एक ही जगह पे रीड हो रहा है, इसका लिंक इस वीडियो के नीचे गिवन होगा। तो अगर आप इस डेटा को एक्सेल में आप अगर लेके चलना चाहेंगे तो क्या होगा, टेक्स्ट टू कॉलम्स नेक्स्ट, तो ये सेपरेटेड बाय कॉमा है, यानी कि इस वक्त सारा डेटा एक ही कॉलम में सेलेक्ट हो रहा है। तो आप ये देखिए नीचे जो है उसने कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज कर दिया है। तो इसको आप फिनिश करेंगे तो ये डेटा आपके पास एक्सेल में कॉलम्स में आ जाएगा। इस डेटा को हमने रीड करना है आर में, तो वो हम देखने जा रहे हैं कि आज की जो हमारी जो है वो वीडियो है उसमें है कि डेटा को रीड कैसे करना है। ये सिलेक्ट, फिल्टर, अरेंज, म्यूटेट, ये सारी चीज़ें उसी तरह से है जैसे हमने पहले कर ली थी। तो आज जब हम बात करने जा रहे हैं वही उसी तरह से लाइब्रेरी टाइडीवर्स। तो मैंने कहा पैकेज को एक दफ़ा इंस्टॉल करना होता है, जैसे बल्ब इंस्टॉल करते हैं और उसके बाद सिर्फ उसका स्विच ऑन करने के लिए लाइब्रेरी यानी कि उसको रिकॉल करना है। लाइब्रेरी रीड आर, ये पहले अभी तक हमने पिछली दो वीडियो में यूज नहीं की थी। अभी हम रियल डेटा alifailan का डेटा जो है वो रीड करने के लिए लाइब्रेरी रीड आर है। और क्लीनिंग डेटा वेरिएबल्स के नाम अभी क्लीन करने हैं, अभी मैं आपको दिखाता हूँ विद इन फ्यू मिनट्स कि जी जो है वो कैसे इन वेरिएबल्स के नाम को आप within within no time clean कर सकते हैं। तो लाइब्रेरी जेनिटर, तो कोई एरर कोई कुछ नहीं आ रहा, तो इट्स ओके। अच्छा, अब ये डेटा अगर आपने डाउनलोड करना है तो ये लिंक यहाँ पे भी अवेलेबल है और मैं आपको अलग से भी जो है वो वीडियो में भी दे दूंगा। अब देखिए इस डेटा को रीड करने के लिए क्या है, ये तो E D F educational data frame, और ये मैंने असाइन कर दिया इसको, और मैंने यहाँ लिखूंगा read underscore C S V. वो वैसे यहाँ पे जब लिखते हैं read underscore C S V तो ये देखो खुद ही नीचे ये आया हुआ है, तो मैंने टैब प्रेस कर दिया और उसके बाद जो फाइल का सोर्स है डॉट सी एस वी, एक ये वे है। जिन दोस्तों को अभी इस चीज में कंफर्टेबल नहीं है वो ये करेंगे, फाइल इंपोर्ट डेटा सेट। तो अब आपको अगर वो सी एस वी फाइल है तो टेक्स्ट डेटा है, रीड आर कीजिए, अगर वो एक्सेल डेटा है तो एक्सेल कीजिए, अगर वो एस पी एस एस है तो एस पी एस एस कीजिए। ये फ्रॉम रीड आर, तो यहाँ पे आप डेटा को ब्राउज करें, जहां आपका डेटा पड़ा होगा वहां से आपने उस डेटा को जो है वो उठा लेना है, ठीक है जी। तो वो डेटा आपके पास आ जाएगा। तो ये आपके पास ये, ये आपके पास डेटा जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा, कुछ कॉलम्स कुछ रोज स्किप करनी है, कैसे करना है, तो we can, we can work with this, uh, in coming videos. तो मैं इस वक्त आपके सामने ये डेटा रीड कर रहा हूँ और ये सारे के सारे कोड्स भी वीडियो लिंक में गिवन होंगे कि कहाँ पे ये कोड्स अवेलेबल है। तो ये, लेकिन आपको ये जो डेटा रीड करना है ये आपको अपने तौर पे करना होगा, क्योंकि मेरा डेटा जो है वो मेरे सिस्टम की उस जगह पे पड़ा हुआ है जहां पे आपका नहीं होगा, तो इसलिए ये वाली कमांड के अलावा बाकी सारी कमांड्स जो है वो आपकी एज इट इज रन होंगी। ये डेटा मैंने रीड कर लिया, फाइन जी, ये डेटा रीड करके कुछ थोड़े बहुत मैसेजेस आ गए। मैं इस डेटा का सरसरी सा जायजा लेना चाहता हूँ, लास्ट वीडियो में भी बताया था। ईडीएफ और ये पाइप ऑपरेटर है, ये दो किस्म के पाइप ऑपरेटर्स पे बात होती रही है। एक ये होता है कि परसेंट आप इसको जो है, मेरे पास आजकल मैं ये नहीं यूज कर रहा तो इसलिए ये शॉर्टकट से नहीं आता, तो control shift M, M for man से ये आपके पास ये चीज आ जाती है। तो ये देखिए आपके पास अब यहाँ पे ये बहुत ज्यादा वेरिएबल्स हैं, ये असर और alifailan का डेटा कंबाइन करके 580 रोज हैं और 51 कॉलम्स हैं। अब ये आपने यहाँ पे एक्सेल में भी दे-, देखा डेटा कि बहुत सारा डेटा है, परसेंट बॉयज और ये सारे का सारा, तो ये इस फॉर्म में है। अच्छा, अब अगर मुझे एक्सेल में ये करना हो कि ईयर को, प्रोविंस को, और इनको पहले लाना हो तो इसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे मैं पहले जो है वो ओके पहले यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट प्लस प्लस ये यहाँ वेरिएबल क्रिएट करूँगा, वहाँ से यहाँ ड्रैग करूँगा और इस तरह से। और अगर वेरिएबल्स के नाम है तो मैं इसको चाहता हूँ परसेंट बॉयज़, तो यहाँ पे मुझे लिखना होगा परसेंट अंडरस्कोर बॉयज़ अंडरस्कोर, ठीक है जी, एनरोल्ड। तो ये बेसिकली मुझे एक काफ़ी मेसी, अगर 51 और अगर 500 वेरिएबल्स हुए तो मेरी आधी एनर्जी इस पे लग जाएगी। वेयर एज आर में हम क्या कर रहे हैं, वही डेटा रीड हो गया, इस डेटा को व्यू करते हैं, देखते हैं ये वही डेटा है जो अभी हम बात कर रहे थे, एजुकेशनल डेटा फ्रेम है। तो ये देखें वही डेटा मेरे पास आ गया, 51 वेरिएबल्स। आप चाहें तो यहाँ पे भी सॉर्ट वगैरह कर सकते हैं, we will talk about this later on. तो अब मैंने इसको डेटा के वेरिएबल्स को क्लीन नेम्स कर दिया। क्लीन नेम्स किया तो आप देखेंगे एक चीज कि इसके जब वेरिएबल्स के क्लीन नेम्स किए तो उसने खुद ही मुझे कर दिया है percent underscore boys enrolled, percent underscore girls enrolled, primary school enrolled. लेकिन अभी तक इसको मैंने न्यू डेटा फ्रेम नहीं दिया, तो इसलिए EDF data as it is मौजूद है। तो अगर आप इस डेटा को व्यू करें तो आप देखें तो यहाँ उसने वेरिएबल्स के नाम जो है विद इन नो नो टाइम उसने पूरे के पूरे आपको एक नाइस फॉर्मेट में दे दिए। उनके दरमियान स्पेस खत्म होगी, उनकी जो है स्मॉल अल्फाबेट लार्ज अल्फाबेट की डिस्कशन खत्म होगी, and you have all this with you. इसको कंट्रोल डब्ल्यू से मैंने क्लोज कर दिया। हमने इस डेटा को एक, ये देखिए ईडीएफ पाइप ऑपरेटर, मैं इसको थोड़ा सा एनलार्ज कर दूं ताकि आपके लिए विजिबिलिटी ज्यादा ठीक हो जाए। तो इसको हमने असाइन कर दिया, ये एरो इस तरफ होगा तो इसका हमने एक नया डेटा नेम दे दिया ईडीएफ क्लीन नेम्स के साथ। तो ये मेरे पास ईडीएफ एक नया डेटा ईडीएफ क्लीन नेम्स हो गया। ईडीएफ उसी तरह से आपके पास अवेलेबल है। ठीक है जी, सो फार सो गुड। अभी मैंने आपसे कहा कि अगर मुझे एक्सेल में ये करना हो कि ईयर, प्रोविंस और उन सबको पहले ड्रैग करना हो तो वहां से अब मैं क्या करूंगा, उसको कॉपी करूंगा या उसको ऐसे जो सिलेक्ट करके तो मैं उसको लेके आऊंगा। ये एक लिबोरियस जॉब है। वेयर एज आर में मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं करने जा रहा हूं कि पहला वेरिएबल ईयर लिख दो, दूसरा क्योंकि आप सारे स्मॉल अल्फाबेट्स में आ गए, प्रोविंस, सिटी एंड एवरीथिंग, यानी कि बाकी वेरिएबल्स का ऑर्डर उसी तरह से, बाकी जो 48 वेरिएबल्स हैं वो एवरीथिंग एज इट इज। तो आप देखिए क्या होगा, तो यहां पे क्या हो गया, पहला वेरिएबल ईयर आ गया, प्रोविंस आ गया, सिटी आ गया और बाकी उसी तरह से सारे के सारे वेरिएबल्स आपके पास डिस्प्ले हो गए।
आगे चलते हैं। तो अब हमने इस डेटा को एक नया वेरिएबल असाइन कर दिया, ठीक है। अभी अभी इस डेटा को देखिए, अगर मैंने इसको असाइन नहीं किया तो ये सिर्फ मेरे पास प्रिंट होगा, ऐसा नया डेटा नहीं बना जब तक इसको या तो मैं यहाँ पे जो है वो एरो दे के तो इसका नया नाम दे दूं, या फिर मैं यहाँ पे इसको, ये देखें मैंने क्या किया, ईडीएफ सेलेक्ट और रीनेम, एक और भी काम हमने इसी गो में कर दिया, हमने डिस्ट्रिक्ट सिटी को डिस्ट्रिक्ट के तौर पे रीनेम कर दिया और इस डेटा को मैंने कह दिया education data frame, EDU underscore data frame. अब अगर इसमें से अब अब that's that's very interesting story. अब मैं सिर्फ वो वेरिएबल्स चाहता हूं जिनमें परसेंट आया हो, मैं सिर्फ वो वेरिएबल सेलेक्ट करना चाहता हूं जिनमें परसेंट आया हो। तो ये देखिए, ये सिर्फ वो वेरिएबल्स आ गए हैं जिनमें परसेंट परसेंट कहीं पे परसेंट आया हुआ है। इसी तरह से आप अगर व्यू करते, अगर इसको हम व्यू करते EDC EDU underscore DF view EDU underscore DF, अगर आप इसको व्यू करें तो आप देखें तो ये परसेंट कुछ वेरिएबल्स हैं परसेंट वाले, तो अगर मुझे सिर्फ ये वेरिएबल्स चाहिए तो मैं परसेंट ले लूंगा। अच्छा, कुछ वेरिएबल्स हैं जो कि जिनके एंड पे स्कोर आया हुआ है, जिनके एंड पे स्कोर आया हुआ है, जैसे ये वाला वेरिएबल है स्कोर, यहाँ पे है रिटेंशन स्कोर। अब ये वेरिएबल्स मुझे सिलेक्ट करने हैं, मुझे सिर्फ इन वेरिएबल्स का डेटा चाहिए। तो अब एक है कि मैं ढूंढता रहूं और मैं फिर एक्सेल में से डिलीट कर दूं या स्टेटा में से ड्रॉप कर दूं। अनदर वे राउंड इज, मैंने कहा जनाब मुझे सिर्फ वो वेरिएबल्स दे दो जो कि जिन जो कि एंड्स विद स्कोर हैं, तो क्या करेगा वो मुझे सिर्फ वो वेरिएबल्स दे देगा जिनके एंड पे अंडरस्कोर देखें स्कोर आया हुआ है, अंडरस्कोर, जेंडर पैरिटी स्कोर, तो जहां पे स्कोर आया वो वेरिएबल्स उसने दे दिए। अब इसको अगर आप नया डेटा देना चाहते हैं तो दे दीजिए, वरना you can just get a print of it. तो हमने कहा जी कि एजुकेशन जो स्कोर डेटा है, तो एजुकेशन में से हमने सिर्फ वो वेरिएबल्स रख लिए जो कि ईयर, प्रोविंस और एवरीथिंग, एक ये है। अच्छा, अब आप देखें तो अब आपका अगले वाला सवाल शुरू होता है। तो आप इसको एक नया नेम दे दिए एजुकेशन अंडरस्कोर, ये वैसे इसमें जो है ना वो थोड़ा सा चेंज करना था, लेट्स लेट्स मूव, फिर देखते हैं। अब हम चाहते हैं कितने सालों का ये डेटा है, तो अब आप देखें तो हमने क्या किया, एजुकेशन अंडरस्कोर डेटा का नाम और डिस्टिंक्ट ईयर्स, तो ये चार साल 2013 का, 2014, 2015, 2016 का डेटा है। यानी कि सारे प्रोविंसेस पे, सारे डिस्ट्रिक्ट्स पे 2013 में डेटा है, फिर 2014 में उन्हीं पे है, फिर उन, अब मैं इसको काउंट करना चाहता हूं तो काउंट कर लीजिए। तो 145 डिस्टिंक्ट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसका मतलब 145 2013 में है। अगर यहाँ पे देखें तो मैं अगर ये लिख देता फिल्टर ईयर डबल इक्वल 2013 तो, तो भी 145 आएगा। क्यों? क्योंकि 2013 में भी इतने हैं, 2014 में भी, 2015 में भी, 2016 में नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स चेंज नहीं हुए। और अगर मैं ये चाहूं कि हर प्रोविंस में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो आप देखिए ग्रुप बाय प्रोविंस और डिस्टिंक्ट डिस्ट्रिक्ट्स और काउंट कर लें, तो ये आपके पास एजे के, बलूचिस्तान, फाटा, जीबी, ये पुराना टाइम है फाटा उस वक्त। अब मैं चाहता हूं कि इनको अरेंज कर लूं, यानी कि जिनके जिस प्रोविंस में ज्यादा सूबे हैं वो सबसे ऊपर आ जाए और जो उसमें नीचे हैं या दी अदर वे राउंड आ जाए। तो ये मैंने यहां तक कमांड मेरी वैसी की वैसी, ये हमने क्या किया, डेटा पाइप ऑपरेट, देन क्या करो ग्रुप बाय प्रोविंस, देन क्या करो उसमें से जिनका यूनिक नेम है वो ले लो, देन उनको क्या करो काउंट करो, देन उनको क्या करो अरेंज करो। तो ये देखें एक जैसे इंग्लिश सेंटेंस पढ़ते हैं वैसे हमारी कोडिंग रीड हो रही है। तो ये देखिए अरेंज्ड फॉर्म में आ गए, ये सारे के सारे अरेंज्ड फॉर्म में आ गए। हम चाहते हैं कि हर साल जो दो, दो, दो वेरिएबल्स के लिहाज से काउंटिंग करें कि 2013 में कितने डिस्ट्रिक्ट्स थे, 2014 में, 2015 में, 2016 में, तो हमने एक ये लगा दिया। तो ये बेसिकली उसने 2013 में एजे के, 2013 में बलूचिस्तान, 2000, तो फिर 2014 में एजे के वही 10 के 10 रहे। इस तरह से ये आपके पास आ गया। हम चाहते हैं कि आप इसको काउंट समराइज, वही वाली चीज आप ये भी कर सकते थे, ठीक है कि जी ईयर हर जो है ना वो बेसिकली 8 प्रोविंसेस हैं तो 4 ईयर्स हैं, तो उसने जो है वो 32 कर दिया। हम जस्ट 2014 की सिर्फ टॉप 4 वैल्यूज लेने के लिए क्या करेंगे, हमने पहले filter data, then pipe operator, filter year double equal 2014 head, तो पहली 4 वैल्यूज दे दो, तो उसने सिर्फ फर्स्ट 4 वैल्यूज दे दी। हमने कहा हमें 103 से लेके 108 तक की वैल्यूज लिस्ट कर दो 2014 की, तो उसने एक पंजाब की वो जो है लाहौर, लैया, लोधरा उसने लिस्ट कर दी।
आप चाहते हो कि आप कुछ वेरिएबल्स को सिलेक्ट कर लो और उसको जो है उसके बाद तो हमने क्या किया, डेटा सिलेक्ट, और यहाँ पे इस पाइप ऑपरेटर के बाद हम नीचे वाली जगह पे जा सकते हैं सिर्फ 2013 का हमने फिर फिल्टर कर दिया। अब मैंने एक जो है ना वो सवाल ये है कि आप वो डिस्ट्रिक्ट्स लिस्ट कर दें प्रोविंस वाइज जिनका स्कोर मिनिमम है रिटेंशन का। तो यहाँ पे देखिए filter retention score, minimum of retention score के वो जो है, तो ये देखिए हर डिस्ट्रिक्ट का, हर प्रोविंस का जो 2013 का मिनिमम डिस्ट्रिक्ट स्कोर है वो आपके पास यहाँ पे रिटेंशन स्कोर आ गया। इसी तरह से आप यहाँ पे फिर पाइप ऑपरेटर, ये थोड़ी सी स्पेस इशू जो है वो, तो ये मैं इसको पाइप ऑपरेटर के बाद इसको डाउनवर्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने कहा प्रोविंस जो है वो क्या हो, पंजाब हो, प्रोविंस क्या हो, पंजाब हो, या इसके आगे हम लिख सकते हैं प्रोविंस जो है वो सिंध हो। अब देखें यहाँ एरर आ रहा है, क्यों? क्योंकि मेरी अभी पेरेंथेसिस कंप्लीट नहीं हुए। नो इट्स ओके, ओके, ये पंजाब और सिंध का उसने दे दिया। अब मैं चाहता हूं कि वो डेटा जिसमें एंड पे सिर्फ स्कोर आया था वो डेटा आ जाए, और उसको मैंने कह दिया एक नया डेटा दे दिया EDF short, educational data frame short. तो एजुकेशन स्कोर वाले डेटा में से मैंने ईयर, प्रोविंस, डिस्ट्रिक्ट पहले डिस्प्ले कर लिया और स्कोर यहाँ पे मैंने वो वेरिएबल्स ले लिए जिनमें स्कोर आता है, बाकी सारा डेटा ड्रॉप हो गया और इस डेटा का हमने ग्लिम्प्स लिया। तो आप देखिए तो 580 ऑब्जर्वेशन उसी तरह रही, 9 वेरिएबल्स की बजाय 51 रह गए। कौन कौन से? Year, province, district, education score, enrolment, gender parity, learning score, हर एक एंड पे कहां पे हो रहा है, स्कोर के साथ। अच्छा, अब आप इसको समराइज करना चाहते हैं तो आप देखें अरेंज हमने यूज किया, हमने फिल्टर यूज किया, हमने सिलेक्ट यूज किया, तो वही उन्हीं उन्हीं वर्ब्स की बेस पे जो मैंने पहली वीडियो में कहा था कि 80% ऑफ योर डेटा रैंगलिंग इनसे होती है। अभी तो आप देखिएगा फ्रेंकली स्पीकिंग ये शाका लाका बूम बूम है, ठीक है, आप ऐसे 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 जो है ना वो चलेगा। तो अब आप इस डेटा की समरी चाहते हैं तो हर वेरिएबल की मिनिमम मैक्सिमम ये सारी समरी आ गई। यू कैन डू, बट ये बहुत नाइस समरी वे नहीं होता, आज हम देखेंगे बहुत नाइस समरी वे भी होता है। इसी तरह से एक लाइब्रेरी स्किम आर यूज करते हैं तो ये देखिए हर एक की उसने जो है परसेंटाइल्स और मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू, तो इन दिस वे आपको ये पता चल जाता है कि किस साल में कितनी मिसिंग ऑब्जर्वेशन है, किस वेरिएबल की कितनी मिसिंग वेरिएबल्स हैं। तो ये एक लाइब्रेरी होगी, स्किम आर एक पैकेज होगा एट द मोमेंट मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं कर रहा क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ों को हमें मिक्स नहीं करना, but you can you can do awesome things for your summary stats by using this, uh, by using this, uh, uh, skin thing. Okay, अब हम ये कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि जी अच्छा ये अभी इसको कुछ एक दो चीज़ें हम चाह रहे हैं पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध और केपी रख लें, कोई बाकियों को ड्रॉप करने का मकसद नथिंग, ये आपके मेन प्रोविंस हैं और जो लोग अदर देन पाकिस्तान सुन रहे होते हैं तो नेचुरली मुझे जो है वो उन लोगों के लिए जो हमारे अपने हैं उन उनसे रिलेटेड डेटा को ज़रा ज़्यादा एक्सप्लेन करना है। अगर कोई और डेटा मुझे अपना प्रोवाइड करेगा तो हम उस पर भी ये एक्सरसाइज कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें सारी की सारी स्टैंडर्ड हैं तो इसलिए आपका पर्पस जो है वो फुलफिल हो जाएगा और डेटा आपको अवेलेबल है। तो you can you can repeat this data at your own, repeat all these, reproduce all these results at your own. तो एजुकेशन फ्रेम ये शॉर्ट डेटा है। अब देखें बड़ी नाइस वे से, बड़ा एक इजी वे है। क्या इजी वे है भाई? ये है डेटा, जो भी आपका डेटा है। फिर आपने क्या किया, पाइप ऑपरेटर मींस देन उसको कनेक्ट कर रहे हो, देन आपने कनेक्ट कर दिया। क्या किया हमने कहा अच्छा वो सिर्फ वो सूबे रख लो जो पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध और केपी हैं, ठीक है जी। जैसे पंजाब, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश रख लो। रात में मैंने ट्विटर पे एक टेबल पॉपुलेशन का जो है पोस्ट किया था जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और कुछ और तीन चार कंट्रीज थे। देन क्या करो, समराइज कर लो। ये तो वेरिएबल का नाम दे रहे हैं, आप कोई भी दे सकते हो। क्या करना है, मीन ऑफ लर्निंग स्कोर निकाल लो, क्वार्टाइल क्वांटाइल कर लो, मीडियन कर लो। तो ये कमांड वही मीडियन, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो अब आप इसको जस्ट डॉट बाई प्रोविंस, पहले क्या होता था जो इससे पहले था उसमें ये होता था, हम इससे पहले यहाँ पे लिखते थे ग्रुप बाय, अभी भी लिख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ग्रुप बाय प्रोविंस, आजकल एंड पे कॉमा करके डॉट बाय प्रोविंस। तो आप जरा देखिए, तो this is how you can have all this summary statistics for Balochistan, KP, Punjab, Sindh, mean learning score, Q1, median, Q3। तो ये इस वजह से बाकी नहीं डिस्प्ले हो रहे क्योंकि हमने फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा किया हुआ है। तो अगर आप फॉन्ट छोटा कर देंगे तो ये आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। एक सेकंड ठहरिएगा, कंट्रोल शिफ्ट। तो ये बेसिकली तीन, तो अगले दो वेरिएबल्स डिस्प्ले नहीं हुए, ठीक है, तो वो आपके डिस्प्ले हो जाते हैं अगर आप उसको थोड़ा सा जो है वो शॉर्ट करेंगे। अब ये इसी तरह से ये नेक्स्ट है, यहाँ पे मैंने क्या किया, mean in school infrastructure score क्या है, तो ये स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर स्कोर आ गया, मिनिमम मैक्सिमम। क्वांटाइल्स निकालने हैं, खाली क्वांटाइल्स चाहिए, मीडियन मिनिमम, तो ये आप इस तरह से ले लेते हैं। अब यहाँ पे सारे के सारे वेरिएबल्स आ गए और आपको पता चल जाएगा। यू कैन डू कंपैरिजंस, जो एट द मोमेंट हमारा पर्पस नहीं है। इसी तरह से you can play with this data as much as you like.
अच्छा यहाँ पे ये वही चीज हो रही है। अच्छा बाई ईयर करना चाहते हो तो आप डॉट, ये देखें comma dot by equal to year, तो चूंकि चार साल का डेटा है तो वो हर साल के डेटा का दे देगा, हर साल के डेटा का दे देगा। अगर आप बाई ईयर एंड प्रोविंस करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लिख लो सी ऑफ, कि जी दो वेरिएबल्स हैं, तो जब भी दो वेरिएबल्स होंगे तो यहाँ पे सी ऑफ प्रोविंस और यहाँ पे एक प्रेंसिस और लगा, तो ये अब वो रेड साइन खत्म हो जाएगा प्रेंसिस। तो ये आपके पास हुई 2013, 2014, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 16, तो हर एक का ये डेटा आ जाएगा। ठीक है जी, this is how you can do this. Okay, यहाँ पे भी वही है कि अगर आपको ये क्वांटाइल्स जो है वो करना चाहते हो, सिर्फ 2013, 2000 सिंध का सिर्फ रखना चाहते हो, तो हमने यहाँ पे क्या किया, province filter double equal Sindh. Okay, अभी बस मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करने जा रहा, कुछ और थोड़ी सी एक दो चीजें करके बड़ा एक नाइस टेबल आपको आज पढ़ाने नहीं जा रहा, सिर्फ डिमॉन्स्ट्रेट करने जा रहा हूँ। और ये देखिए इस तरह से आप चाहें तो आप जितना जी चाहे इन रिजल्ट्स को रिफाइन करते जाएं। एजुकेशन शार्ट है, ये आपके पास बलूचिस्तान ये सारे का सारा आ गया। Let's skip it quickly. Okay, आज मैं एक ये अभी नहीं करने जा रहा, ये पूरा एक अलग से जीटी टेबल्स होंगे। अब मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि जो न्यूमेरिक वेरिएबल्स हैं उनका इमीडिएट आपको समरी स्टैट्स मिल जाए। तो ये देखिए, oh, where's the, तो ये हम देखते हैं कि जी ये आपके पास कुछ चीजें इस वक्त हम ये नहीं करने जा रहे, बट ये, ये देखिए how nice it is कि ये देखें आपके पास ये एजुकेशन स्कोर उसकी डिस्ट्रीब्यूशन आ गई, मिसिंग कोई नहीं है, मीन इसका 61 है, मीडियन इसका ये है, स्टैंडर्ड डेविएशन ये है, enrolment score, gender parity score, learning score, retention score, school infrastructure score. आप चाहें तो इस पे फर्दर जो है वो सिर्फ प्रोविंस वाइज जो है वो फिल्टर लगा के सिंध के लिए, पंजाब के लिए, केपी के लिए, तो ये, ये तो ओवरऑल आया है, तो you can, you can play with this. Okay, let's go back. तो ये आपके पास, और अब आप इस टेबल को फर्दर नाइस वे से रिप्रेजेंट करना चाहते हो, और ये देखिएगा टेबल स्कोर ये मैंने शो कर दिया। अब आप देखें तो मैं यहाँ एक आपके साथ और चीज करने जा रहा हूँ कि जी इन टेबल्स को हम न्यूयॉर्क टाइम्स जैसा कैसे बना सकते हैं, हम इन टेबल्स को गार्डियन जैसा कैसे बना सकते हैं, five thirty eight dot com जैसा कैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए जीटी थीम, यानी कि इसका जो है डार्क थीम रखा है, तो ये मेरे पास रिजल्ट आ गया। और अगर मैं यहाँ पे इसको रब करके जीटी थीम अंडरस्कोर, ये देखिए न्यूयॉर्क टाइम्स आ गया, गार्डियन आ गया, तो ये, ये वाला टेबल रखना है तो ये वाला आ गया। इसकी जगह एन वाई टाइम्स, तो ये आ गया। तो ये टेबल उसी तरह से जिस तरह का आप चाहते हैं वो आपके पास टेबल उसी थीम का बनता जाएगा। नाइस टेबल ये आ गया, आप नीचे देखें तो सोर्स आ गया सारा कुछ। आप फर्दर चाहें तो आपके पास जैसे मैंने कल कहा, आपको आज कहा कि मैंने कल पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, चाइना इन सब की पॉपुलेशन को किया, तो ये देखें एक नाइस टेबल आ जाएगा। लेकिन इस नाइस टेबल में आप देखें तो ये जो है वो 1.05 बिलियन और ये सारा लिखा हुआ है। इसकी बजाय अगर आप ये वाला ले लें तो ये मेरे पास एक नाइस टाइटल आ गया, सब टाइटल आ गया, और साथ में मैंने ये लिख दिया कि अगर पाकिस्तान ने बांग्लादेश की पॉपुलेशन ट्रेजेक्ट्री को फॉलो किया होता तो शायद इसके सर्कमस्टांसेस उतने ज़्यादा डिफरेंट ना होते। इस वक्त you are sixty billion, sixty million people more than Bangladesh, जबकि बांग्लादेश 1980 में was three million more than Pakistan. तो इंडिया भी इसी तरह से इस वक्त चाइना को क्रॉस कर गया है। तो ये हमें जो है वो सोचना है। मैं ये नहीं कह रहा कि पॉपुलेशन ज़्यादा होना लाजमी बुरी बात है, बट it has repercussions. तो हम इस पे ख़त्म करते हैं एनालिसिस। हमारा इस वक्त पर्पज़ नहीं है, हम तो इस वक्त आर की कुछ चीज़ें देखने जा रहे थे। तो हमने आज के लेसन में जो चीज़ें देखी हैं वो देखी हैं कि जी आपके पास जो है वो जो पांच वर्ब्स हैं उस पर बात की है। जेनिटर से हमने वेरिएबल्स के नाम को क्लीन कर लिया है और साथ हम ये टेबल्स वगैरह सीखने की कोशिश करेंगे। अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, गुड बाय।